जय हिंद। Today Exam Classes में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की इस क्लास में हम राजस्थान पीटीटी और BSTC Exam 2024 के लिए राजस्थान के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर देखने वाले हैं, जो आपके पीटीटी और BSTC एग्जाम के नए पैटर्न पर आधारित हैं। अगर दोस्तों आप भी पीटीटी और BSTC एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी राजस्थान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को जरूर याद करें, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन है जो एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं, इसलिए इन सभी क्वेश्चनों को आप जरूर याद करें। और दोस्तों इस वीडियो में एक क्वेश्चन हमेशा की तरह आपसे भी पूछेंगे, जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना है, इसलिए इन सभी क्वेश्चनों को आप पहले जरूर याद करें। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, ग्यारह कमरों का विशाल भवन राजस्थान की किस सभ्यता से प्राप्त हुए हैं? तो ग्यारह कमरों का विशाल भवन है जो राजस्थान की बालाथल सभ्यता से प्राप्त हुए हैं। और बालाथल सभ्यता है जो राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित एक पुरातात्विक स्थल है, जिसकी खुदाई के दौरान ग्यारह कमरों का विशाल भवन है वो प्राप्त हुए थे। किस सभ्यता से? बालाथल सभ्यता से। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की पहली महिला उप मुख्यमंत्री कमला बेनीवाल का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? तो राजस्थान की पहली महिला उप मुख्यमंत्री कमला बेनीवाल है, जिनका हाल ही में निधन हुआ था, जिनका संबंध राजस्थान के झुंझुनू जिले से था, क्योंकि झुंझुनू जिले में कमला बेनीवाल का जन्म साल 1927 में हुआ था। और कमला बेनीवाल जो राजस्थान की पहली महिला उप मुख्यमंत्री थी। और वर्तमान में राजस्थान की महिला उप मुख्यमंत्री हैं वो दिया कुमारी हैं। और पहली महिला उप मुख्यमंत्री कौन थी राजस्थान की? कमला बेनीवाल, जिनका हाल ही में निधन हुआ था। और कमला बेनीवाल है जो अपने राजनीतिक कैरियर में सात बार तो विधायक और तीन बार राज्यपाल रही थी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, प्रतिहारों की सभी शाखाओं में से सबसे प्राचीन शाखा कौन सी है? तो प्रतिहारों की सभी शाखाओं में से सबसे प्राचीन शाखा है वो मंडोर शाखा थी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, जालीबाग बावड़ी और मामा देव कुंड राजस्थान के किस दुर्ग में स्थित हैं? तो जालीबाग बावड़ी और मामा देव कुंड हैं वो राजस्थान के कुंभलगढ़ दुर्ग में स्थित हैं। और जालीबाग बावड़ी और मामा देव कुंड को राणा कुंभा की याद में बनवाया था और दोनों को जल संग्रहित करने के लिए बनाया गया था ताकि किले में रहने वाले लोग इसका इस्तेमाल कर सके। किसको? जालीबाग बावड़ी और मामा देव कुंड, जो राजस्थान के कुंभलगढ़ दुर्ग में स्थित हैं, जिनका निर्माण राणा कुंभा की याद में करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंडित झाबरमल शोध संस्थान राजस्थान के किस जिले में स्थित हैं? तो पंडित झाबरमल शोध संस्थान है जो राजस्थान के जयपुर जिले में स्थित हैं। और पंडित झाबरमल शोध संस्थान की स्थापना कब हुई थी, उसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रतवई और रणबाजा नृत्य का संबंध किस क्षेत्र से है? रतवई और रणबाजा नृत्य हैं जिसका संबंध राजस्थान के मेवात क्षेत्र से है। रतवई नृत्य राज्य के मेवात क्षेत्र का प्रसिद्ध नृत्य है, जिसे बरसात के मौसम में पुरुष और महिलाएं मिलकर इस नृत्य को करते हैं। और ये नृत्य गुड़गांव क्षेत्र के नूह और फिरोजपुर झिरका में लोकप्रिय हैं। और रणबाजा नृत्य हैं जो राजस्थान का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है, जिन्हें मेव समुदाय के पुरुषों और महिलाओं द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस अभ्यारण्य में केन्या से चीते लाए जाएंगे? तो राजस्थान के गांधी सागर वन्य जीव अभ्यारण्य है जिसमें केन्या देश से चीते हैं वो लाए जाएंगे। आपको बता दें कि सितंबर 2022 में भारत में नामीबिया से आठ चीते लाए गए थे और 18 चीते फरवरी 2023 को दक्षिणी अफ्रीका से लाए गए थे, जिसमें से कुछ चीतों की मौत हो गई थी। और अब भारत में कुल मिलाकर 27 चीते हैं वो मौजूद हैं। और अब राजस्थान के गांधी सागर वन्य जीव अभ्यारण्य है जिसमें केन्या देश से चीते हैं और लाए जाएंगे। और ये गांधी सागर अभ्यारण्य है वो रावतभाटा चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित हैं, जहां पर केन्या देश से चीते हैं वो लाए जाएंगे। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में सबसे अधिक पशु मेले आयोजित किए जाते हैं? तो राजस्थान के नागौर जिले में सबसे अधिक पशु मेले हैं वो आयोजित किए जाते हैं। राजस्थान में सबसे अधिक तीन पशु मेले आयोजित किए जाते हैं, जिसमें सबसे पहला है वीर तेजाजी पशु मेला जो राजस्थान के नागौर जिले के परबतसर में आयोजित किया जाता है। दूसरा है बलदेव पशु मेला जो मेड़ता शहर में आयोजित किया जाता है। और तीसरा है रामदेव पशु मेला जो नागौर शहर में आयोजित किया जाता है। और ये नागौर में सबसे अधिक राजस्थान सरकार द्वारा आयोजित किए जाने वाले तीन पशु मेले हैं और राजस्थान में सबसे अधिक पशु मेले ही नागौर जिले में ही आयोजित किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का सबसे बड़ा गोबर आधारित बायोगैस प्लांट कहाँ स्थापित किया गया है? तो देश का सबसे बड़ा गोबर आधारित बायोगैस प्लांट है जो राजस्थान के कोटा जिला में स्थापित किया गया है, जिसे 30 करोड़ रुपए की लागत से 5 एकड़ जमीन पर बनाया गया है। और यह प्लांट कोटा शहर को कैटल फ्री बनाने के लिए बनाया जा रहा है, जिसे देवनारायण आवासीय योजना में स्थापित किया जा रहा है। यानी कोटा में देवनारायण आवासीय योजना है जिसमें गोबर आधारित बायोगैस प्लांट को स्थापित किया जा रहा है। किस जिले में? कोटा जिले में, जिसे 30 करोड़ रुपए की लागत से बनाया जा रहा है। और कितनी भूमि में? 5 एकड़ की भूमि में।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, पर्यटन को उद्योग का दर्जा कब दिया गया है? तो पर्यटन का उद्योग का दर्जा है वो साल उन्नीस सौ उनानवे में दिया गया है। वहीं तेईस फरवरी साल दो हज़ार बाईस को राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा पेश किए गए राज्य बजट दो हज़ार बाईस तेईस में पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा देने और संबल प्रदान करने के लिए पर्यटन को उद्योग का दर्जा देने की घोषणा की थी। कब? तेईस फरवरी साल दो हज़ार बाईस को। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, माही महोत्सव राजस्थान के किन जिलों का प्रसिद्ध महोत्सव है? तो माही महोत्सव है जो राजस्थान के बांसवाड़ा और डूंगरपुर जिलों का एक प्रसिद्ध महोत्सव है, जिसे राजस्थान में हर साल फरवरी माह में आयोजित किया जाता है। कौन सा महोत्सव? माही महोत्सव, जो बांसवाड़ा और डूंगरपुर जिले का प्रसिद्ध महोत्सव है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, राजस्थान विधानसभा चुनाव दो हज़ार तेईस में कुल मतदान का कितना प्रतिशत रहा है? तो राजस्थान विधानसभा दो हज़ार तेईस चुनाव में पिचहत्तर पॉइंट पैंतालीस प्रतिशत है वो मतदान रहा था, जिसमें इस बार दो हज़ार तेईस विधानसभा चुनाव में राजस्थान में बीजेपी पार्टी की सरकार बनी थी एक सौ पंद्रह सीटों के साथ, और सत्तर सीटें हैं वो राजस्थान में कांग्रेस पार्टी को मिली थी और अन्य पार्टियों को बाकी वाली सीटें मिली थी। और राजस्थान में कुल विधानसभा की सीटें हैं वो दो सौ विधानसभा सीटें हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, राजस्थान भूजल रिपोर्ट दो हज़ार बाईस के अनुसार कुल कितने ब्लॉक सुरक्षित श्रेणी में हैं? तो राजस्थान भूजल रिपोर्ट दो हज़ार बाईस के अनुसार राजस्थान में कुल तीन ब्लॉक हैं वो सुरक्षित श्रेणी में हैं, सॉरी थर्टी एट हैं वो सुरक्षित श्रेणी में हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, राजस्थान तकनीकी शिक्षा विभाग की स्थापना कब की गई है? तो राजस्थान तकनीकी शिक्षा विभाग की जो स्थापना है वो साल उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, रूपायन संस्थान बोरुंदा कहाँ पर स्थित है? तो रूपायन संस्थान बोरुंदा है जो राजस्थान के जोधपुर जिले में स्थित है, जिसकी स्थापना साल उन्नीस सौ साठ में कोमल कोठा कोठारी द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? कोमल कोठारी द्वारा। किसकी स्थापना? रूपायन संस्थान बोरुंदा की, जो राजस्थान के जोधपुर जिले के बोरुंदा में स्थित है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम राजस्थान में कब लागू हुआ था? तो भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम राजस्थान में है वो एक सितंबर साल उन्नीस सौ तिहत्तर में लागू किया गया था, जबकि पूरे भारत देश में ये वन्य जीव संरक्षण अधिनियम है वो साल उन्नीस सौ बहत्तर में लागू हुआ था, जबकि राजस्थान में एक सितंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को लागू किया गया था।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान ब्रज भाषा अकादमी की स्थापना कब और कहाँ की गई है? तो राजस्थान ब्रज भाषा अकादमी की स्थापना है जो जयपुर में साल उन्नीस सौ छियासी में की गई थी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान पर्यटन विभाग द्वारा पतंग महोत्सव किस जिले में आयोजित किया जाता है? तो राजस्थान पर्यटन विभाग द्वारा पतंग महोत्सव है वो राजस्थान के जैसलमेर जिले में फरवरी माह में आयोजित किया जाता है। और दोस्तों जोधपुर, जयपुर और बाड़मेर में कौन सा महोत्सव आयोजित किया जाता है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। और दोस्तों ये थे राजस्थान के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके राजस्थान बीएसटीसी और पीटीटी एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। उम्मीद करता हूँ ये सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको हमारी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ है वो डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।